तो यार आज है ट्वूटिश्ट उप्टेंबर तो तो विए इंपॉर्टेंट करेंट अफेर है उस पर जो आज का डिसक्शन उसे फटावट से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला जो करेंट country से related है बाइन द्वा है बीन अपॉंटेट एज इंट्रीन प्रेसिडेंट आफ दा माली तो यार यह अपने जो बाइन द्वा हैं यह मतलब कि एक नए प्रेसिडेंट के तौर पे चुने गए हैं माली कंट्री के और यह वहां के मतलब पहले डिफेंस मिनिस्टर थे तो अब को मतलब प्रेसिडेंट चूज किया गया है माली के तो इस चीज चीज का आप ध्यान रखिएगा बाकी जो माली की कैपैल है वह बमाको है और जो करेंसी चलती वह फ्रैंक चलती है तो इसी इसका आप ध्यान रखेंगा अगला जो करण्ट अफेर है वह आपका तमिल नाडू से रिलेटेड है इंडिन गौवर्मेंट हैस प्लाइन टू सेट अप ए नियूट्रीनो ऑब्जर्वेटरी इन तमिल नाडू तो यह जो अपनी इंडिन होगी और मतलब यह जपान में भी थी और इटली में भी है तो इसलिए इंडिया गौवर्मेंट ने भी यह सेट अप करने की खोशना किये कि एक नियूट्रीनो ऑब्जर्वेटरी सेट अप करेगी जो तमिल नाडू में करेगी तो इस चीज़का आप ध्यान रखेंगा अ यार 26th September को यह जो है अपना Elimination of Nuclear Weapons Day celebrate किया जाता है इस दिन मतलब यह जो हमेशा के लिए खतम करते तो इस चीज़के लिए यह जो डे है यह अब्सर्व किया जाता है और यह हर साल 26 September को यह यह जो इंटरनेशनल डे है यह मतलब कि हम बनाए ऑबसर्ब किया जाता है तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए जा अगला जो करण्ट अफेर है वह आपका यू उनाइटेड नेशन से रिलेटेड है यू नाइटेड नेशन क्लाइमिट चेंज कॉनफरेंस तो बी हल इन ग हो नइटैन है वो को होस्ट करेगी तो यह जो है यह 12 दिसमबर को यह उबजब किया जाएगा मतला क्धिक कान्फरेइन जो है वह 12 दिसमबर को होगी तो इस चीज़ का àpt ध्यान रखिएगा कि यू नाइटेड नेशन और बिइटेव जो है वो इसके तो इस चीज़ का द्यान रखे या अगला जो current affair है वो आपका महारास्ट से related है महारास्ट started the my family my responsibility campaign by उदफ ठाकरे तो यार यह जब ने महारास्ट के जो cm है उदफ ठाकरे इन्होंने campaign run किया है my family my responsibility मतलब मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी करके campaign launch किया है जो कोवीट से related है इसमें मतलब आप अपने परिवार की आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने परिवार को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं तो इसलिए जो उदफ ठाकरे जी है उन्होंने यह जो campaign है my family my responsibility यह जो campaign है इसे रन किया है तो इस इसका आप ध्यान रखेगा कि यह जो campaign है वो महरास्टर से related है तो अगला जो current affair है वो आपका former rebel military commander इशा मेल टोरानो से related है तो former rebel military commander इश्माइल टोरानो इश्माइल टोरानो इस बिन elected as the president of bolgan villa तो यार यह जो अपने यह rebel military commander है इश्माइल टोरानो जो elect किये है ऐस प्रेसिडेंट आफ बोगैन विला के तो यह वहां के भी मतलब की defense में थे वो rebel military में थे तो इस चीज़ का ध्यान रखेगा और बाकी यह जो प्रेसिडेंट चूज किये है वो बोलगैन विला के चूज के गए है तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेगा तो आज के current affair में इतना है अगर आपको यह सारे current affair helpful लगे तो हमारे इस वीडियो को ज़रू लाइक किजेगा साथ में चैनल को ज़रू सब्स्राइब कीजेगा तो आज के लिए इतना ही हुआ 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 है